हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से अपनी यूट्यूब चैनल पे। आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने जीवन का आनंद ले रहे होंगे। अभी हम लोग Edelweiss financial services limited की एनालिसिस करेंगे और इसमें हम लोग इसका फंडामेंटल चेक करेंगे, टेक्निकल एनालिसिस करेंगे, प्लस फ्यूचर व्यू देखेंगे कि आगे जाने वाले समय में कैसा करने वाला है और इसका एंट्री पॉइंट ढूंढेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, तो आप 1.5 की स्पीड से इस वीडियो को देख सकते हैं। एक चीज़ को आपको सामने नज़र आ रही होगी, कंपनी हमेशा डिविडेंड देती रहती है। अभी भी पिछले यहाँ पे लास्ट दो सालों में अच्छा खासा डिविडेंड इन्होंने दिया है। ठीक है, दिया है डिविडेंड मतलब ये लोग प्रॉफिट बना रहे होंगे, इसीलिए यहाँ पे इन्होंने डिविडेंड दिया है। तो चलिए हम लोग यहाँ से पीछे चले जाएंगे और यहाँ पे इसको मैं कर दूंगा हाइट। ओके, तो यहाँ पे अभी मंथली टाइम फ्रेम पे जिस तरीके का सिनेरियो बन रहा है, आ, ये ट्रेंड लाइन को ये फॉलो कर रहा था और ये लास्ट दिसंबर क्वार्टर के बाद, ठीक है, जब से कोरोना समय के बाद में सारी कंपनियों ने यहाँ से बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया है। ठीक है, रिटर्न भी अच्छा खासा दिया है, लेकिन ये जो है शेयर 33 से 100 को टच करके फिर से वापस नीचे आ गया एंड पिछले साल के अगस्त से ही इसमें एक गिरावट हम लोग को देखने को मिल रही है। अभी जो पास का हम लोग के पास सपोर्ट नज़र आ रहा है वो आ रहा है 49 के आसपास, 50 के आसपास। चलिए कुछ हम लोग पहले फंडामेंटल चेक कर लेते हैं। तो Edelweiss financial services का यहाँ पे स्टॉक पी 6.64 जो कि बहुत कम है। आर ओ सी देखेंगे 10.2% ये भी कम है एंड आर ओ ई देखेंगे तो 4.18%। देखिए आर ओ ई यहाँ पे नेगेटिव नहीं है लेकिन बहुत कम है। आपको नहीं लगता 4.15 परसेंटेज जो रिटर्न वो कम होता है? तो यहाँ पे कम रिटर्न है और आर ओ सी पे भी कम रिटर्न है इसका। यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग को एक चीज़ नज़र आ रही है, अभी अभी हम लोग और नीचे जाएंगे एंड यहाँ पे हम लोग क्वार्टरली रिजल्ट इसका चेक करेंगे और क्वार्टरली रिजल्ट चेक करेंगे तो यहाँ पे जो सेल्स दिख रहा होगा हम लोग को मार्च 2021 के बाद इसमें सेल्स में हम लोग को एक तरह का गिरावट देखने को मिलेगा। ठीक है, अभी आसपास ही है 1633, 1821 एंड 1600 के आसपास ही यहाँ पे हम लोग को लास्ट तीन क्वार्टर में सेल्स इनको देखने को मिला है, जो कि मार्च 2021 के पहले देखा जाए कि 2000 के आसपास चलता था और मार्च 2021 में इन्होंने 3000 का यहाँ पे सेल्स दिखाया था। ठीक है, तो यहाँ पे जो सेल्स है वो आधा परसेंट मतलब 50% से गिरा है और अभी यहाँ पे 1603 का इन्होंने लास्ट क्वार्टर में रिपोर्ट किया था। तो या ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात की जाएगी तो लास्ट क्वार्टर में इन्होंने यहाँ पे दिखाया 578 करोड़ एंड उसके पहले का जो क्वार्टर था 756 करोड़, तो यहाँ पे गिरावट देखने को मिला था। And year on year basis पे चेक करेंगे तो यहाँ पे भी हम लोग को एक तरह का गिरावट देखने को मिला है। तो अभी जो लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट आया था वो भी अच्छा नहीं आया था। ठीक है, उसका रिजल्ट भी अच्छा नहीं था और ये यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है। उसके पहले का हम लोग क्वार्टर का रिजल्ट चेक करेंगे तो 756 करोड़ जो कि पिछले उसके पहले के क्वार्टर से कम था। ठीक है, and year on year basis पे भी चेक करेंगे तो यहाँ पे भी हम लोग को दिखेगा यहाँ पे भी गिरावट। तो सेम अभी जो लास्ट तीन क्वार्टर से हम लोग देख रहे हैं इनके प्रॉफिटेबिलिटी में भी एक गिरावट हम लोग को देखने को मिल रहा है। अब हम लोग final finally net profit check करेंगे तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट यहाँ पे जो कि पहले 200 टू 32 हुआ करता था, उसके बाद एक इसमें गिरावट देखने को मिला। फिर मार्च 2021 में एक बहुत बढ़िया जंप मिला था जो जो कि 629 करोड़ का यहाँ पे उन्होंने प्रॉफिट दिखाया था। उसके बाद से ही हमें फिर से एक तरह का इसमें गिरावट देखने को मिला है। नो डाउट कंपनी अभी भी प्रॉफिट बना रही है, ठीक है, एक बहुत ही प्लस पॉइंट है, कंपनी अभी भी प्रॉफिट बना रही है और पिछले तीन क्वार्टर से ये जो प्रॉफिट है ऊपर की ओर जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग को गिरावट देखने को मिला है, याद रखिएगा, लेकिन ये यहाँ पे अदर इनकम की वजह से हम लोग को एट लास्ट यहाँ पे प्रॉफिट में पॉजिटिव पॉइंट नज़र आ रहा है, ठीक है। तो अभी हम लोग और नीचे जाएंगे और यहाँ पे पिछले लास्ट कुछ पाँच छः सालों का रिकॉर्ड है, इसे भी चेक करेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, पहले कंपनी कैसा कर रही थी और अभी कैसा कर रही है। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे चेक करेंगे तो यहाँ पे कंपनी ने पिछले साल के फाइनेंशियल के पिछले के पिछले साल के फाइनेंशियल ईयर में यहाँ पे 2000 का यहाँ पे लॉस दिखाया था। उसके पहले की जो रिकॉर्ड हिस्ट्री चेक करेंगे तो जो भी प्रॉफिटेबिलिटी है, प्रॉफिट है, असेंडिंग ऑर्डर में है, जो कि बिग प्लस पॉइंट, ठीक है, बिग प्लस पॉइंट, लेकिन अभी के लिए नहीं, बहुत पहले के लिए असेंडिंग ऑर्डर में था। लेकिन मार्च में जो कोरोना के हाल की वजह से हुआ था, उसके बाद यहाँ पे बहुत बड़ा हम लोग को एक लॉस देखने को मिला है। उसके बाद कंपनी ने लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 265 करोड़ का प्रॉफिट भी दिखाया है। देखिए यहाँ से यहाँ जंप करना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि कंपनी 2000 के लॉस में थी, उसके बाद 200 प्रॉफिट यहाँ पे पोस्ट किया है, तो यहाँ से यहाँ आना बहुत मुश्किल हुआ होगा कंपनी को, लेकिन फिर भी कंपनी ने अपने आप को संभाला और अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट पोस्ट कर दिया। अभी का लास्ट जो 12 महीनों का, मतलब पिछले चार क्वार्टर का जो रिजल्ट है यहाँ पे 775 करोड़ है। आपको नहीं लगता कि पिछले तीन क्वार्टर का ही रिजल्ट यहाँ पे 265 से ज़्यादा होगा, होगा कि नहीं? तो आने वाले फाइनेंशियल ईयर, अभी जो ईयर ये कंप्लीट होगा 2022, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर जो कंप्लीट होगा, मार्च का जो रिजल्ट आएगा, उसके बाद भी ये जो अभी जो यहाँ पे ग्रोथ शायद पोस्ट करेगा वो पॉजिटिव पोस्ट करने वाला है। तो इसके हिसाब से यहाँ पे, ठीक है, हम लोग को एक पॉजिटिव इंडिकेशन मिल रहा है। लेकिन अभी कंपनी में थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है, जो कि इसमें अभी हम लोगों ने क्वार्टरली रिजल्ट में चेक किया कि आने वाले पिछले तीन क्वार्टर से कंपनी जो भी इनका प्रॉफिट था उसे उसके आसपास ही चल रहा है या फिर उसे कम प्रॉफिट बना रहा है। अभी हम लोग क्या करेंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न पे चेक करेंगे। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट छुपा हुआ है, हम लोग ढूंढेंगे। प्रमोटर्स के पास पहले 32.95 पड़ा हुआ था, ठीक है। आप देखेंगे 32.95 से फिर दिसंबर क्वार्टर से हम लोग ध्यान से देखते हैं, इसमें धीरे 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 करके इन्होंने सेलिंग किया है। तो प्रमोटर जब अपना माल बेच के निकलते हैं तो ठीक है, कंपनी का थोड़ा सा यहाँ पे जो प्लस पॉइंट होता है वो नेगेटिव में चला जाता है, क्योंकि जो कंपनी के प्रमोटर्स हैं, जो कंपनी को चला रहे हैं, वही अपना माल बेच के निकलेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये जो भी व्यू जाता है लोगों के पास वो नेगेटिव व्यू जाता है, ठीक है। हो सकता है उन्होंने माल बेच के कुछ किया हो उसका, ठीक है, आ, कोई लोन चुकाया हो, कुछ किया हो, लेकिन फिर भी एक नेगेटिव व्यू जाता है। और अगर यहाँ पे एफ I की बात की जाए तो एफ I ने यहाँ पे माल उठाया है। देखेंगे पिछले लास्ट तीन क्वार्टर में यहाँ पे मालों में जो उन्होंने शेयर होल्डिंग पैटर्न उनकी बढ़ाई है, ठीक है। और डी आईज़ की बात की जाए तो डी आईज़ ने यहाँ पे माल बेचा है लास्ट क्वार्टर में, पिछले दो क्वार्टर में इन्होंने ज़्यादा माल बेचा है, जो कि हम लोग को चार्ट पे दिख रहा है। और पब्लिक का इंटरेस्ट अभी बना हुआ है एंड एफ आई अदर्स का भी अभी पे यहाँ पे इंटरेस्ट बना हुआ है। तो ओवरऑल यहाँ पे मिली जुली यहाँ पे मुझे दिख रही है रिजल्ट, ठीक है। कुछ प्लस पॉइंट है, कुछ नेगेटिव पॉइंट है, लेकिन जो अभी चार्ट पे हम लोग को सही पता चलेगा क्या चल रहा है। यहाँ पे हम लोग को पता चला प्लस पॉइंट क्या है। यहाँ पे प्लस पॉइंट है कि अभी भी से कंपनी अच्छा कर रही है, ठीक है, लेकिन पिछले तीन क्वार्टर से जो इनका रिजल्ट है वो थोड़ा थोड़ा यहाँ पे नेगेटिव आया है। नेगेटिव इन द सेंस जो पहले था उससे कम आया है। और यहाँ पे प्रमोटर्स अपना माल बेच रहे हैं। फिर भी हम लोग डी आईज़ को देखेंगे तो डी आईज़ में का इंटरेस्ट अभी भी बना हुआ है, जो कि हमारे लिए एक प्लस पॉइंट है, क्योंकि जो बड़े प्लेयर्स हैं अभी वो यहाँ पे गेम कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे धीरे धीरे अपना माल उठा रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग ये वीकली टाइम फ्रेम पे चले जाएंगे एंड वीकली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे जिस तरीके का सिनारियो अभी चल रहा है कि ये अगस्त से ही सेलिंग प्रेशर में है। देखिए ग्रीन कैंडल इसने बनाने की कोशिश की है, लेकिन अभी तक इसने कभी भी अपना हाई ब्रेक नहीं किया है, ठीक है। अपना हाई ब्रेक कभी तक अभी तक कभी किया नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पे एक सपोर्ट जोन नीचे की ओर ड्रॉ करेंगे तो यही सपोर्ट जोन है जहाँ से ये ऊपर की ओर गया था, ठीक है। याद रखिएगा कि ये शेयर मई 2021 में यहाँ से ऊपर गया और अभी तक का 52 वीक हाई लगा के 100 का फिर से नीचे आ गया। इसको इतना नीचे आना नहीं था, अगर इसको ऊपर जाना था तो इसी के लेवल से ये ऊपर निकल गया होता, लेकिन जा नहीं पाया एंड फिर से इसी जोन में आ गया है। और अभी जैसी कैंडल की क्लोजिंग इसने अभी आज की मंडे के सेशन में दी है, लग रहा है ये इसको ब्रेक कर देगा। इसको ब्रेक करने के बाद जो 50 का लेवल है यहाँ पे एक सपोर्ट जोन है, इसे एक बार रिटेस्ट करेगा, ठीक है। अगर ये 50 के सपोर्ट जोन को रिटेस्ट करता है तो अभी हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे देखेंगे किस तरीके से हम लोग इसमें फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। क्योंकि अगर 50 के 50 के लेवल से अगर ये डब्लू टाइप पैटर्न बनाता है, वन डे टाइम फ्रेम में मैं चला जाता हूँ, वन डे टाइम फ्रेम पे थोड़ा सा जूम आउट कर लेंगे तो यहाँ पे देखिए अगर इस लेवल पे ये कोई भी प्राइस एक्शन बना के ऊपर जाता है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। फ्रेश एंट्री क्यों लेंगे यहाँ पे, तो क्योंकि हमारे पास जो स्टॉप लॉस है ये लास्ट स्विंग के नीचे अपना स्टॉप लॉस रखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे एक रुपये का फिफ्टी पैसे का हमारा स्टॉप लॉस आएगा। और हम लोग यहाँ पे डब्लू टाइप पैटर्न मतलब एक जब ये अपना हाई और ये जो लोअर पैटर्न है, लोअर लोअर का पैटर्न जब ये ब्रेक करेगा और जब हायर हाई का पैटर्न स्टार्ट करेगा, मतलब बुलिश मोड में जाएगा, तब एंट्री लेंगे। तो दो चीज़ का यहाँ पे हम लोग को एक तरीके का आ, कंफर्मेशन मिलेगा, उसके बाद ही हम एंट्री लेंगे। याद रखिए कभी भी कोई शेयर ऊपर से नीचे की ओर आता है तो रॉकेट नहीं बन जाता। ये नीचे आने के बाद फर्स्ट टाइम जब ऊपर जाता है तो हमें बाई नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये आया और उसके बाद जब ये ऐसा प्राइस सेक्शन बना के निकलता है तभी हम लोग को कोई भी फ्रेश एंट्री लेनी चाहिए। क्योंकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे छोटे टाइम फ्रेम पे बना के ऊपर की ओर गया है, लेकिन अगर आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे एंट्री यहाँ पे है तो वन इस टू टू लेके आपको निकल जाना चाहिए, क्योंकि कभी भी कोई भी शेयर पहले से नीचे की ओर आ रहे हैं, ठीक है। देखिए ये डाउन ट्रेंड में है तो यहाँ पे ये प्रॉफिट लेके निकलिए या फिर अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करिए। और यहाँ पे लॉन्ग टर्म में कभी भी इसने अपना हाई ब्रेक नहीं किया है, इस ट्रेंड लाइन को अभी तक ब्रेक नहीं किया है। तो हमारे लिए अच्छी बात क्या है कि अगर ये यहाँ पे ऐसा पैटर्न बना दे, ठीक है। पैटर्न बनाने के बाद हम लोगों ने एंट्री यहाँ पे ले ली, मान लीजिए तो, अ, 100 में से 10% क्वांटिटी में यहाँ पे एंट्री ले ली, फिर से यहाँ पे ऊपर जाएगा रेजिस्टेंस हिट करके जैसे ही इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा फिर से हम लोग 30% क्वांटिटी में और माल उठा सकते हैं। हमारा जो भी स्टॉप लॉस रहेगा इस ट्रेंड लाइन के कैंडल के नीचे हम लोग रख देंगे। स्टॉप लॉस ट्रेल कर दिया है, पहले से कुछ क्वांटिटी है तो हमारा जो भी रिस्क होगा वो बहुत कम हो जाएगा और आ, बहुत कम रिस्क के साथ हम लोग अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं अगर ये ऊपर की ओर निकला तो, ठीक है। और यहाँ से फिर से नीचे की ओर निकलेगा तो हमारे लिए ये जो लेवल है, ये जो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ पे देखा जाए forty, forty eight point six five से लेके 50 का बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर उसको भी ब्रेक कर देता है तो ये 40 के आसपास आ जाएगा। 40 के पा-, आसपास आने के बाद, ठीक है, बहुत लोग सोचेंगे बहुत सस्ता हो गया है, तो मैं ऐसा कभी भी नहीं सोचता हूँ। जब भी मुझे प्राइस एक्शन दिखेगा, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिखेगा, आ, बोला जाए कि अगर एक बुलिश सिग्नल दिखेगा तभी मैं जाके इसमें एंट्री लूँगा, अदरवाइज मैं कितना भी सस्ता हो जाए इसमें एंट्री लेने वाला नहीं हूँ। और एक चीज़ का हम लोग ध्यान देंगे, यहाँ पे जो फ्यूचर के व्यू है ये है कि अगर ये यहाँ कहीं किसी भी पॉइंट से यू टर्न लेता है एंड वीकली टाइम फ्रेम पे ये जो मैंने प्राइस एक्शन पैटर्न बताया आपको, ठीक है, पहले ही पर ऊपर गया, हम लोगों ने नहीं खरीदा, फिर नीचे आके जब इसको नेक को ब्रेक कर वीकली टाइम फ्रेम पे ये बना देगा तो अच्छे क्वांटिटी में हम लोग इसमें आ, माल उठा सकते हैं, ठीक है। आने वाले टाइम फ्रेम पे अगर ऐसा कुछ करता है तो हमारे लिए फर्स्ट टारगेट 75 70 के आसपास का होगा एंड उसके बाद का टारगेट जो होगा वो होगा 89 के आसपास, ठीक है। एंड उसके बाद का टारगेट 100 का। फिर से ऊपर निकलता है तो वेल एंड गुड है, अगर नीचे जाता है तो जब तक मैं वेट करूंगा ऐसा प्राइस एक्शन के लिए, ठीक है। मेन क्वांटिटी कम quantity one day time frame पे एंड जो मेन क्वांटिटी है वीकली टाइम फ्रेम पे मैं उठाऊंगा। तो यहाँ पे ये है मेरी एनालिसिस, आप अपनी एनालिसिस कर सकते हैं। अगर आप पहले से इस शेयर में फंसे हुए हैं तो मैंने आपको 2-3 लेवल बता दिए हैं, उसके हिसाब से अपनी एनालिसिस करने के बाद अपना डिसीजन ले सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग आपसे अगले वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।